खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
देश भर में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर के कई प्रांतों में विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं। लोगों ने अपनी अपनी शंकाएं जाहिर की हैं। पॉलिटिकल पार्टीज भी इनमें शामिल हैं। आ, हमने देखा एक दिन पहले लेफ्ट फ्रंट की तरफ से बड़ा विरोध प्रदर्शन हुआ सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को गैर संवैधानिक कहते हुए। हालांकि कई जगह पे प्रोटेस्ट जो हैं वो बहुत वायलेंट भी होते जा रहे हैं। जामिया यूनिवर्सिटी में हमने पुलिस का एक्शन देखा। इन सभी मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ खासतौर पर सीपीएम के महासचिव कॉमरेड Sitaram Yechury हैं। कॉमरेड, कल हमने देखा कि आप लोगों ने बड़ा विरोध प्रदर्शन किया। अमूमन ये मानते हैं कॉमरेड की लेफ्ट फ्रंट के जब भी लीडर्स किसी चीज़ पर ज़मीन पर उतरते हैं, सड़कों पर उतरते हैं, तो आप लोग बड़ा डिटेल में थॉरो स्टडी करने के बाद सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है वो बार बार होम मिनिस्टर भी कह रहे हैं कि इसमें इस कानून के तहत किसी की नागरिकता नहीं ली जा रही है, ये सिर्फ उन तीन देशों से आने वाले पर्सिक्यूटेड लोगों के लिए है, उनको नागरिकता देने के लिए। फिर विरोध किस बात का?
देखिए, पहली बात तो यह है, विरोध इसका है कि देश के संविधान के अंदर हमारी नागरिकता किसी धर्म के साथ जुड़ी नहीं है और ना जोड़ा गया जानबूझ के पूरी बहस के बाद कि जो भी शरणार्थी आएंगे हमारे देश में, किसी भी धर्म के क्यों ना हो, उनको जो है अगर हम नागरिकता देना चाहती है हमारी सरकार तो दे। पहले भी दिए थे कई सारे लोगों को, आनंद स्वामी को दिया था अपनी नागरिकता। तो, तो आप अब तो अब ये इस बात पे ये तीन सिर्फ मुल्क आपने गिना है और मुसलमानों को बाहर रखा, इसका मतलब क्या है? ये है देश के लोगों के बीच में एक किस्म की भेदभाव ले आने की कोशिश। और ये
देश के लोगों पर कॉमरेड कैसे हुआ? यही तो मैं कह रहा था आपसे कि देश के लोगों से कहां लेना देना है इसका।
भावना की भावना की बात है, वो उनको क्यों अलग किया, किस आधार पे?
वो उन्होंने कहा पार्लियामेंट में, मैं आपको बताता हूं, आपने भी देखा होगा, होम मिनिस्टर ने अपने स्टेटमेंट में कहा क्योंकि ये तीन देश, जैसा उन्होंने कहा कि इस्लामिक रिपब्लिक है और यहां पर ये माइनॉरिटीज परसिक्यूटेड हैं।
ना ना, हाँ,
या
बांग्लादेश अपने आप को सेकुलर रिपब्लिक कहती है, और अगर आप कहो इस्लामिक रिपब्लिक तो बात अलग है, लेकिन उनकी शब्दावली में तो वो से, वो सेकुलर रिपब्लिक है। अब अब ये ये सब इसमें झमेले में पड़ क्यों रहे हो? इसकी क्या जरूरत है, क्या थी आपको? नागरिकता पहले भी आप देते रहे, अभी भी आप दे सकते हो, ये सब कर क्यों रहे हो? ये सिर्फ ये कर रहे हो एक जज्बाती बंटवारा देश के लोगों में करवाने के लिए कि भाई ये अलग समुदाय है मुसलमान। अब श्रीलंका से आए हुए हैं लाखों लोग, यहाँ पे पड़े हुए हैं जो परसिक्यूटेड है, उनके बारे में क्या करोगे आप?
आप कह रहे हैं ऐसा कर क्यों रहे हो? इसका तर्क भी सरकार का आपको पता है। सरकार घुसपैठियों को आइडेंटिफाई करना चाहती है जो गलत तरीके से सरहद पार करके हमारे देश में आए हुए हैं, उनको इस देश में रहने का हक क्यों है?
इस कानून के अलावा और कोई तरीका नहीं है घुसपैठियों को आइडेंटिफाई करने की। पहले भी घुसपैठियों को आइडेंटिफाई करके भेजा आपने वापस, और बांग्लादेश लिया भी उन लोगों को।
तो अब ये कानून लिया कि इस तरीके की भेदभाव क्यों कर रहे हो भाई?
कॉमरेड, कहीं confusion C A A, citizenship amendment act और एनआरसी दोनों को एक साथ रख करके तो आप लोग नहीं देखेंगे, बार बार सरकार ये कह रही है कि एनआरसी अलग चीज है, सीएए अलग चीज है।
अरे अलग चीजें सब जुड़े हुए हैं। अब एनपीआर है, अलग चीज है, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, उसको कह रहे हैं कि ये सेंसस की साथ जुड़ी हुई है। अब एनपीआर से आप आइडेंटिफाई करोगे कौन है डाउटफुल, जैसे असम में हुआ डाउटफुल सिटीजन। असम के अंदर एक कैटेगरी है डी वोटर, डाउटफुल वोटर। अब वो, वो सभी लोग जो डाउटफुल है उन सबको असम के एनआरसी से बाहर है, तकरीबन 20 लाख लोग। अब उनके अंदर कई सारे हिंदू हैं, तो उनको ये अपीज करने के लिए वह ये पॉइंट है कि ये कानून ले आ रहे हैं, आप सबको नागरिकता मिल जाएगी।
आपको लगता है एनआरसी, एनआरसी में उन लोगों के नाम आए इस वजह से?
हाँ, और, और क्या मतलब उसके अंदर एनआरसी में जो मुसलमान के नाम है वो अलग होंगे, वो देशवासी नहीं है। लेकिन हिंदू जो होंगे या नॉन मुस्लिम्स जो होंगे वो सब आपके नागरिक होंगे।
कॉमरेड, जब भी ऐसी कोई बहस होती है तो मैं देखता हूं कि आप लोग मांग करते हैं प्रधानमंत्री हाईएस्ट लेवल से स्पष्टीकरण दें, वो बताएं देश को कि ऐसा क्या। प्रधानमंत्री ने खुद भी, मैं एचएम का रेफरेंस दे रहा था, प्रधानमंत्री ने खुद भी जब ये बात कह दी कि हिंदुस्तान के किसी भी मुसलमान को इस कानून से डरने की जरूरत नहीं, तो फिर इस बात को आप लोग मान क्यों नहीं लेते?
अरे डरने की बात नहीं है भाई, ये बताइए इस तरीके की भेदभाव की भावनाएं क्यों फैला रहे हो आप? यहां पर आपकी पूरी की पूरी सांप्रदायिक तनाव को, ध्रुवीकरण को क्यों फैलाया जा रहा है? इसके पीछे मकसद क्या है?
क्या मकसद है आपको लोग?
हिंदुत्व, हिंदुत्व वोट बैंक को कंसोलिडेट करने की, और एक धर्मनिरपेक्ष जनतंत्र का गणराज्य जो है भारत संविधान के अनुसार, उसकी चरित्र बदलने के लिए कि एक, एक हिंदुत्व राष्ट्र के रूप में स्थापना करने की।
ये भी एचएम, ये भी होम मिनिस्टर कह चुके हैं कि इस सरकार का कतई कोई मकसद नहीं है, इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाने का मकसद नहीं।
होम मिनिस्टर कहे, आरएसएस ये कहता नहीं है, कहे, बताए क्या ये आरएसएस का एजेंडा नहीं है कि भारत को हिंदू राष्ट्र के रूप में डिक्लेयर करें या बदले?
तो आप लोगों को ये सस्पिशन है कि ये उस दिशा में आगे बढ़ रहा है।
सस्पिशन क्या है? उनके लिखे उन्होंने बयान के ऊपर बयान, मतलब जो जब से पैदा हुए वो यही बात कह रहे हैं कि अगर इस्लामिक पाकिस्तान बन सकता है तो हिंदू भारत क्यों नहीं बन सकता?
तो फिर कॉमरेड एस सीपीएम महासचिव आप चाहते क्या हैं अब? क्या अब तो ये कानून राष्ट्रपति ने,
हम, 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 हम कह रहे हैं कि इस कानून की कोई ना ज़रूरत है, देश के लोगों के बीच में ये भेदभाव और बंटवारा करवाने की जो ये अब चल रहा है देश के अंदर, ये बहुत खतरनाक है हमारे देश की एकता अखंडता के लिए, इसको वापस लो।
आप चाहते हैं ये कानून वापस हो?
हाँ, और, और, और जो है ऑलरेडी तरीका, जिस तरीके से आप नागरिकता देते आए हैं इतने साल से, वो दीजिए।
गृह मंत्री तो कहते हैं कि एनआरसी पूरे देश में लागू करेंगे।
हाँ, अब, अब वो कह रहे हैं तो करिए। अब, अब जो लोग उनके citizenship amendment bill के ऊपर वोट डाला सरकार के साथ, वही राज्य सरकार है मुकर गया एनआरसी नहीं करवाएंगे हमारे स्टेट में।
आपके उड़ीसा हुआ, बिहार हुआ, और कल को ये एडीएम के ने भी कह दिया तमिलनाडु से कि दबाव के अंदर आके वो वोट डाले।
राष्ट्रपति से आप लोग मिले थे, आपका डेलीगेशन गया था, आप आप थे उसमें। जब हाईएस्ट लेवल पे आपने गुहार लगा दी तो क्या बेहतर नहीं होता कॉमरेड की थोड़ा इंतजार करते राष्ट्रपति के फैसले का और उसके बाद ये विरोध प्रदर्शन वगैरह होता तो शायद बेहतर होता?
नहीं, राष्ट्रपति महोदय ने क्या कहा कि हम ये सरकार को भेजेंगे, वो और क्या कहे, और वो सरकार क्या कह रही है कि नहीं ये लागू होगा, और हम दिन भर दिन रिपीट होते जा रहा है कि एनआरसी पूरे देश में लागू होगी।
अच्छा। अच्छा, मैं ये भी पूछना चाहता हूँ कॉमरेड, एनआरसी पूरे देश में लागू हो जाए तो क्या आपत्ति है आपको? अगर जो जैसा इरादा जो सरकार कहती है कि घुसपैठियों को आइडेंटिफाई करना है, हम घुसपैठियों को नहीं रहने देंगे, इसमें गलत क्या है?
आप बताइए, आपके पास आपके परदादा के रिकॉर्ड्स है? है?
ऐसे तो कई नागरिक होंगे जिनके पास परदादा के रिकॉर्ड्स होंगे और जिनके पास नहीं होंगे।
आप, आप ये बताइए, और, और ये सब डी होंगे डाउटफुल, और उनमें से आप चुन के एक समुदाय को कहोगे कि ये हमारे देश के नागरिक नहीं है, ये घुसपैठी है। अब कितने बंगाली मुसलमानों को आपने मतलब मुंबई ऐसे शहरों में आइडेंटिफाई करके भेजा, पता चला कि वो पश्चिम बंगाल से आए हुए हैं माइग्रेंट वर्कर।
तो आपको लगता है कि एनआरसी हो चाहे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हो, ये जानबूझ करके सिर्फ और सिर्फ एक समुदाय को आइडेंटिफाई करने के लिए किया जा रहा है?
ये जानबूझ करके देश के अंदर सांप्रदायिक ध्रुवीकरण को और तेज करने की पूरी की पूरी कोशिश। इससे उनकी राजनीतिक मकसद जो है एक हिंदुत्व राष्ट्र के रूप में बदले हमारी जमहूरियत को, उसको बदलने की ये साजिश का एक भाग है।
कॉमरेड, जो जामिया में एक्शन हुआ उसको लेकर के आप लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, हमने देखा कि यूनिवर्सिटी में भी तो कई अराजक तत्व घुस गए थे। पुलिस बार बार ये अनाउंस कर रही थी कि पीसफुल तरीके से जो लोग आपके अंदर आपके साथ घुस गए हैं, अराजक तत्व हैं, उनको आइडेंटिफाई करना है, पत्थरबाजी ना करें, टायर ना फेंके, लेकिन फिर भी ये सब कुछ चलता रहा। हमने कल देखा लखनऊ में आगजनी, अहमदाबाद में पुलिस वालों को दौड़ा दौड़ा के मारा जाएगा। अगर इस तरह का प्रोटेस्ट वायलेंट होता जाएगा तो फिर पुलिस एक्शन नहीं लेगी क्या? पुलिस चुपचाप,
नहीं नहीं, देखिए वायलेंस होना ही नहीं चाहिए, हम उसकी खंडन करते हैं। वायलेंस कोई तरीका नहीं है इस तरीके की हिंसा। लेकिन हुआ कहाँ पे? जहाँ पे बीजेपी की सरकारें हैं, उत्तर प्रदेश, गुजरात, आपके मैंगलोर।
ये तो बड़ा आरोप लगा रहे हैं, अब आप कहना क्या चाह रहे हैं कि उन स्टेट,
अभी ये आरोप कुछ नहीं लगा रहा हूं, मैं कह रहा हूं ये इत्तेफाक की बात है कि ये इन जगहों पे हुई। और जब हिंसा भड़कता है उसका फायदा तो वो सीधा सीधा जाता है हमारे जैसे लोगों के खिलाफ जो जो शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं।
तो इन बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में आपका सीधा आरोप है कि बीजेपी को की कॉन्स्पिरेसी है।
नहीं नहीं, अब वो हम कह हम कह रहे फायदा पहुंचता उनको हिंसा से।
ये कहने के लिए ये पूरा आंदोलन हिंसक है, कतई नहीं है। ये हम कहते हैं कि शांतिपूर्वक हमारी अधिकार है, जन जनवादी अधिकार है, मौलिक अधिकार है जो संविधान देता है, हमारा विरोध हम प्रकट कर सके शांतिपूर्वक ढंग से।
जामिया में जो हुआ वो भी तो शांतिपूर्वक नहीं था, स्टूडेंट्स कर रहे थे, लेकिन जब
नहीं, अब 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 क्या हुआ, आपने एफआईआर फाइल किया पुलिस ने, दस एफआईआर, स्टूडेंट है कोई? उन दस में कोई स्टूडेंट है?
और इसलिए सवाल उठता है।
नहीं, है ही नहीं। और ये होता है कोई क्लैश वो न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी या कहीं पर जो तीन किलोमीटर दूर है जामिया से, और उसके बाद आके आप हॉस्टलों के अंदर घेर घेर के घुस घुस के आप कर रहे हो ये काम,
लेकिन
लाइब्रेरी के अंदर जाके ये करते हो आप, ये किस लिए है?
लेकिन सीताराम, ऐसा कोई नियम भी तो नहीं है ना कि यूनिवर्सिटी कैंपस में पुलिस घुस ही नहीं सकती है।
नहीं है, बिल्कुल है, कानून है, बिना कुलपति की अनुमति के पुलिस अंदर नहीं घुस सकती।
कौन सा कानून है? ये कोई कानून है या परंपरा है?
नहीं, कानून करिए, रिवाज करिए, जो भी है।
यही तो कह रहा हूं ना, ये रिवाज है, ये कोई लेट डाउन रूल तो है नहीं।
हाँ
अगर पुलिस
नहीं, एवरी यूनिवर्सिटी, हर यूनिवर्सिटी के अंदर ये एक रूल लेट डाउन है, माना जाता है, ये हमारे छात्र जमाने से ये चल रहा है।
हम्म,
अब यहाँ पर कुलपति कहता है, रजिस्ट्रार कहता है, हमने नहीं दिया परमिशन,
हम्म,
बिना परमिशन के नहीं जा सकते।
हम्म,
या उनको बोलो ये है कारण जिस वजह से हमें जाना चाहते हैं, अगर अगर वो अनुमति दे तो जाइए।
अच्छा ये बताएं कॉमरेड कि चलिए स्टूडेंट्स
या ये आरोप लगा रहे हो कि वहां के कुलपति और रजिस्ट्रार ये सब भी वहां पे आतंकवादियों के साथ मिले हुए या हिंसक लोगों के साथ मिले हुए,
स्टूडेंट्स अगर अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो फिर अगले दिन प्रियंका वाड्रा इंडिया गेट पे जाके बैठ जाती हैं, उसके अगले दिन लेफ्ट फ्रंट इतना बड़ा प्रोटेस्ट करता है, कांग्रेस प्रोटेस्ट, ये पॉलिटिकल पार्टीज क्यों जंप कर रही हैं?
क्योंकि हमने पार्लियामेंट के अंदर भी विरोध किया उसका,
आपको प्रधानमंत्री का कॉमरेड,
हमने हमने इस कानून के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर वोट डाला हमारी पार्टी ने।
प्रधानमंत्री कहते हैं कि विपक्ष मिलकर के इस पे इसको आग दे रहा है
तो क्या आग दे रहे हैं हम? हम पार्लियामेंट के अंदर विरोध किया, पार्लियामेंट के बाहर विरोध कर रहे हैं।
और ये
विरोध करना हमारा अधिकार है कि नहीं बताइए?
ये विरोध जारी रहेगा।
नहीं, मैं पूछ रहा हूं, विरोध करना हमारा अधिकार है कि नहीं?
नहीं, विपक्ष का अधिकार है निश्चित
हाँ, तो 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 उस, उस अधिकार के ऊपर आप इस तरीके के इल्जाम क्यों लगा रहे हो?
नहीं, लेकिन जब स्टूडेंट्स का कोई आंदोलन ऐसे हाईजैक होता जाए तो लगता है जो आरोप, जैसे मैंने आपको बताया कि प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि विपक्ष इसको हवा दे रहा है,
ये स्टूडेंट स्टूडेंट के स्टूडेंट्स का हुआ जो यूनिवर्सिटीज में हुआ वो हुआ, लेकिन हमारा विरोध है इस कानून के खिलाफ, इस संशोधन के खिलाफ।
आप चाहते हैं कानून वापस आए, तब तक नहीं रुकेगा आंदोलन,
वापस लो। नहीं, आंदोलन तो चलता रहेगा, आप देखते रहिए। अब अब ये बात, और ये हम चाहते हैं कि ये और मतलब ये गलत रास्ते ना ले।
ये आप भी अपील करते हैं।
हाँ, नहीं, हम भी कह रहे हैं गलत रास्ता मत अपनाइए, कोई हिंसक नहीं है, ये शांतिपूर्वक ढंग से हमारा विरोध प्रकट करेंगे हम।
कॉमरेड, एक सवाल और आपसे पूछना चाहता हूं। पश्चिम बंगाल में सालों आप लोग सत्ता में रहे, आज जो सरकार है, ममता बनर्जी मुख्यमंत्री कहती हैं कि यूएन का रेफरेंडम कराया जाए, यहाँ लेफ्ट कहाँ स्टैंड करता है, सीपीआईएम का क्या व्यू?
यूएन की क्या जरूरत है, करवाना है तो देश देश ही करवाएगी।
हाँ, देश के अंदर ही।
तो आप इस मांग का समर्थन नहीं
नहीं, यूएन की हम, हम कोई समर्थन नहीं करते, लेकिन सवाल ये है कि रेफरेंडम अगर होना चाहिए तो बिल्कुल होना चाहिए, लोगों से राय तो मांगे आप।
लेकिन उनकी यूएन रेफरेंडम की मांग का समर्थन आप नहीं करते।
नहीं, यूएन की आप पता नहीं किस संदर्भ में वो, वो उन्होंने ये ये बात रखा, लेकिन वो यूएन कहाँ से आता बीच में हमें समझ में नहीं आ रहा।
अच्छा, एक आखिरी सवाल कमेंट में करना चाहता हूँ। ये भी एक आर्ग्यूमेंट चल रहा है कि बहुत से आपकी पार्टी के लोग भी, विपक्ष के दूसरी पार्टियों के लोग भी कहते हैं कि ये जो सीएए लाया गया है या एनआरसी, ये पश्चिम बंगाल को देखते हुए बीजेपी की सरकार लेकर के आई है, वहां पर पॉलिटिकल फायदे को देखते हुए, क्या इस बात की गुंजाइश है आने वाले समय में कि Trinamool Congress, Mamata Banerjee, left front, CPIM, ये दोनों साथ आ सकते हैं?
देखिए, सवाल के ऊपर साथ आना तो हम तैयार है सबके साथ, हाँ, सवालों के ऊपर जो आए, लेकिन राजनीतिक तौर पर उसका क्या किस तरीके से वो, वो प्रकट होगा वो अलग बात है ना।
इनकार नहीं करते आप इस गुंजाइश से?
नहीं, सवाल के ऊपर, सवाल के ऊपर हम कह रहे हैं विरोध होगी, और कल को हुई बंगाल में कितनी बड़ी सत्रह पार्टियां मिलकर वहां पे वाम, वाम मोर्चे ने,
नहीं, मेरा सवाल दूसरा आप समझ रहे हैं, क्या पॉलिटिकली, क्या पॉलिटिकली आप लोगों का अलाइनमेंट हो सकता है?
ना समझा, मैं समझा नहीं, पॉलिटिकली कुछ नहीं, पॉलिटिकली कुछ नहीं, ये होगा तो इश्यू बेस्ड होगा, लेकिन ये पॉलिटिकली कुछ नहीं, वो भी अभी तक हुआ नहीं इश्यू बेस्ड भी। हाँ।
और अगर इशू बेस्ड हुआ तो ये विधानसभा में के चुनाव से पहले क्या आप दोनों विधानसभा चुनाव में चुनौती दे सकते हैं मिलकर?
नहीं, वही तो अब आप इश्यू बेस्ड का आप जो है डायरेक्टली ट्रांसफर कर रहे हो पॉलिटिकल अलायंस में या इलेक्टोरल अलायंस में, वो नहीं हो पाएगा, वो नहीं हो पाएगा।
वो नहीं हो पाएगा।
अब।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कॉमरेड Sitaram Yechury, उन्होंने ABP News से खास बातचीत की और उनका कहना है कि ये जो सीएए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, ऐसा वाम दलों का मानना है कि सरकार की नीयत है एक कौम, मुस्लिम कौम को किनारे रखने की, उनको अलग थलग करने की, और ये संविधान के खिलाफ जाता है, चाहे सीएए हो या एनआरसी हो, और इसको लेकर के लेफ्ट फ्रंट का आंदोलन आगे भी जारी रहेगा। कैमरामैन आशीष सक्सेना के साथ आशीष कुमार सिंह, ABP News, दिल्ली।